हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, mumbai university आइडल के तरफ से फिर से एक इंपॉर्टेंट नोटिस आ चुका है दोस्तों, जो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये नोटिस आप लोगों के ऑनलाइन एग्जाम टाइम टेबल को लेके है दोस्तों, ठीक है। अच्छा, किन के टाइम टेबल आ चुके हैं दोस्तों? CBSE and non CBSE student के टाइम टेबल आ चुके हैं जिनका सेमेस्टर पैटर्न है। साथ ही साथ वीडियो के टाइम टेबल बताने के अलावा मैं आप लोगों को हॉल टिकट, मॉक टेस्ट के बारे में भी बताने वाला हूँ। किन किन स्टूडेंट के लिए, तो हम आगे देख लेते हैं कि किन किन स्टूडेंट के लिए मैं वीडियो बताने वाला हूँ। तो ये देख लीजिए दोस्तों। दोस्तों mumbai university का ये सर्कुलर है। सर्कुलर के ऊपर दोस्तों आपको लिख रहा है कि जुलाई 2020-21 semester CBSE and non CBSE semester pattern exam. तो पहले मैं सेमेस्टर पैटर्न स्टूडेंट की बात कर लेता हूं। तो दोस्तों हम देखते हैं कि F Y B A, F Y B com, F Y B S C I T fresher student की बात कर रहा हूं, 30 जुलाई से एग्जाम चालू है। दोस्तों आपको वीडियो ये टाइम टेबल देखने के बाद स्किप नहीं करना है, पूरा एंड तक देखना। हॉल टिकट, मॉक टेस्ट के बारे में भी बताने वाला हूं और आप लोगों को ऑनलाइन एग्जाम की स्टडी मटेरियल कहां से मिलेगी वो भी बताने वाला हूं। दोस्तों एमएससी मैथ्स और आईटी फ्रेशर स्टूडेंट का भी 30 जुलाई से ही एग्जाम चालू हो रहा है। एमसीए ऑनलाइन और ऑफलाइन फ्रेशर स्टूडेंट का एग्जाम भी 30 जुलाई से चालू हो रहा है। दोस्तों अब बात करूं कि रिपीटर स्टूडेंट, चाहे वो एफ वाई बी ए हो, बी कॉम है या F Y B S C I T के हो या M S C maths I T के हो या एमसीए के स्टूडेंट हो, अगर रिपीटर स्टूडेंट है तो उनका अभी तक टाइम टेबल नहीं आ, आया है। यूनिवर्सिटी ने कहा है will be declare soon, बहुत जल्द ही आप लोगों के लिए भी टाइम टेबल डिक्लेयर करने वाले हैं। ये था सीबीसी पैटर्न के स्टूडेंट के लिए। अब हम बात कर लेते हैं नॉन सीबीसी सेमेस्टर पैटर्न। अब नॉन सीबीसी में semester 4 and 6 BSc IT fresher and repeater 30 जुलाई से इनका भी एग्जाम है। एम सिक्स अपना 4 सेम एमसीए ऑनलाइन ऑफलाइन मोड का भी 30 जुलाई से है, ठीक है। 6 सेम एमसीए का project and fresher and repeater दोनों के लिए फ्रेशर एंड रिपीटर 30 जुलाई से एग्जाम चालू होने वाला है, ठीक है दोस्तों। अब मैं बात कर लूं पीजी डीएफएम के स्टूडेंट की बात करूं या पीजी डीओआरएम के फ्रेशर और रिपीटर का स्टूडेंट भी के जो स्टूडेंट है उनका भी 30 जुलाई से है। लेकिन पीजी के अगर सेमेस्टर 1 के स्टूडेंट है तो उनका बहुत जल्द ही रिपीटर के स्टूडेंट का टाइम टेबल आने वाला है। अगर सेमेस्टर 1 3 1 2 3 ठीक है और 5 एमसीए के स्टूडेंट है तो उनका भी जल्द से जल्द टाइम टेबल आने वाला है। और semester 1 2 3 and 5 BSc IT repeater के स्टूडेंट का भी टाइम टेबल आने वाला है। तो दोस्तों ये था आपका टाइम टेबल के बारे में डिटेल। अब उसके नीचे का इंपॉर्टेंट डिटेल देख लेते हैं कि क्या है।
दोस्तों सबसे पहले लाइन में mumbai university ने कहा है कि ये एग्जामिनेशन सेमेस्टर पैटर्न के स्टूडेंट के लिए है, ठीक है, और जिन्होंने अपना एडमिशन बिटवीन सितंबर टू दिसंबर 2020 में करवाया है जुलाई सेशन के लिए, ठीक है, रिपीटर स्टूडेंट भी इसमें अलाउ है, ठीक है। तो दोस्तों जो सितंबर से टू दिसंबर के बीच में एडमिशन लिया है ये उन स्टूडेंट के लिए है। अब बात कर लेते हैं सेकेंड पॉइंट की। IDAL will be conducted all above course throughout online mode, मतलब mumbai university जो भी ये एग्जाम कंडक्ट कर रहा है वो ऑनलाइन मोड, मतलब एमसीक्यूज बेस्ड एग्जाम होने वाला है, ठीक है। Exam time table declare very soon, मतलब आप लोगों का जो टाइम टेबल है बहुत ही जल्द मिलने वाला है आप लोगों को इस वेबसाइट पे। दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल पे रख देना, आपको हर अपडेट यहीं मिल जाएगा, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं hall ticket will be made available in a student ID. जो आपने स्टूडेंट, आपको पता है कि mumbai university की तरफ से आपको लॉगिन आईडी मिला हुआ है, वही लॉगिन आईडी आप जब अपना पोर्टल ओपन करोगे लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे, ठीक है, तो आपको हॉल टिकट का सेक्शन दिखेगा, आप उस हॉल टिकट पे क्लिक करना, आपको हॉल टिकट मिल जाएगा। लेकिन एग्जाम के 4 दिन पहले अब भी ट्राई करोगे तो नहीं मिलेगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों मॉक टेस्ट की। दोस्तों मॉक टेस्ट आप लोगों का आपके एग्जाम के 3 दिन पहले स्टार्ट किया जाएगा, उसका भी डिटेल इंफॉर्मेशन मेरे चैनल पे आप लोगों को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये पूरी इंफॉर्मेशन थी आप लोगों के लिए। I hope कि ये इंफॉर्मेशन आप लोगों को पसंद आई होगी। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों बात कर लेते हैं कि जैसे कि मैंने वीडियो में बोला था, अगर आपका ऑनलाइन एग्जाम है और आपको एमसीक्यूज चाहिए तो आपको कहां से मिलेगा। तो दोस्तों मैं आप लोगों के लिए दो वेबसाइट बताने वाला हूं जहां से आपको आपका एमसीक्यूज मिल जाएगा। दोस्तों सबसे पहला वेबसाइट है suraj patel education dot com, जो मेरा यूट्यूब चैनल है, सेम नाम का मेरा वेबसाइट है suraj patel education dot com। आप गूगल पे जाके लिखिए और इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से भी क्लिक करके जा सकते हो। दोस्तों यहाँ आपको एमसीक्यूज मिल जाएगा, ऑल सब्जेक्ट का एमसीक्यूज मिल जाएगा, आप देख सकते हो। और यहाँ तो आप इधर एजुकेशन पे क्लिक कीजिए, ठीक है, एजुकेशन पे क्लिक करने के बाद इधर आपको देखिए बीकॉम सेक्शन पे क्लिक करना, बीकॉम सेक्शन के बाद इधर F Y S Y T Y जो स्टूडेंट हो उस स्टूडेंट पे क्लिक करके आपको उस सब्जेक्ट का मिल जाएगा। ये suraj patel education पे है, ठीक है दोस्तों, इधर आपके सामने आ जाएगा। अब मैं एक और आपको वेबसाइट बता देता हूं जिसका नाम है www.mumbaiuniversityidol.com। दोस्तों आप सब mumbai university आइडल के ही स्टूडेंट हो, राइट? तो बस आपको वही लिखना है, mumbai university idol dot com। जैसे ही दोस्तों आप इधर लिखते हो तो आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन आ जाएगा और दोस्तों ये देख सकते हो कि आप यहाँ से बहुत इजीली, बहुत आसानी तरीके से आपके एमसीक्यूज पढ़ सकते हो और ये दोनों वेबसाइट पे डेली अपडेट आता रहता है आप लोगों के लिए। तो प्लीज आप इनके टेलीग्राम चैनल पे भी ज्वाइंट हो जाइए। आप टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइंट हो जाते हैं तो दोस्तों आपको हर अपडेट मिलता जाएगा। तो आई होप दोस्तों कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो फिर से कहूंगा कि लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर से मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।